Hello students, welcome to the channel Rachana Maths Solutions. इस वीडियो में हम लोग सीख रहे हैं second year engineering semester third का मैथमेटिक्स ये सब्जेक्ट, जिसमें हमने चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है लाप्लास ट्रांसफॉर्म 1 और ये उसका लेक्चर 20 है। ये लेक्चर हमारा लास्ट लेक्चर होने वाला है। इस लेक्चर में हम लोग सीखने वाले हैं evaluation of the integral by using Laplace transform. तो उसमें मैंने क्वेश्चन लिखा है evaluate integral 0 to infinity e to the power minus t, bracket में लिखा है integral 0 to t u square sine h u cos h u d u और dt। ठीक है, जब भी मैंने बताया था इवेल्यूशन टाइप के सम्स आते तो उन्हें लाप्लास ट्रांसफॉर्म की डेफिनेशन के साथ कंपेयर करना होता है। और लाप्लास ट्रांसफॉर्म की डेफिनेशन क्या होती है, देखो इस तरीके से लाप्लास ट्रांसफॉर्म की definition, Laplace of f of t is equal to integral 0 to infinity होता है e to the power minus s t f of t और यहाँ पर dt होता है which is equal to right side में फाई ऑफ एस। अभी देखो लाप्लास ट्रांसफॉर्म की डेफिनेशन का मिडल वाला पार्ट अगर मैं क्वेश्चन के साथ कंपेयर करता हूँ तो क्या पता चल जाता है, इंटीग्रल 0 टू इन्फिनिटी है, वहाँ पर e to the power minus s t e to the power minus t के साथ कंपेयर हो रहा है, जिसमें एस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1 हो जाएगी और लास्ट का dt भी है। तो इसका मतलब ये जो भी राउंड ब्रैकेट के अंदर आया है वो क्या है, हमारा एफ ऑफ टी है। तो पहले मुझे उसका क्या निकाल लेना है, उसका Laplace transform of f of t निकाल लेना है ना। तो ये जो ब्रैकेट के अंदर फंक्शन आया पहले हमें उसका लाप्लास निकालना होगा और उसमें क्या दिख रहा है वो किस रूल से आ जाएगा, by using Laplace transform integral के अप्लाई करके उसका लाप्लास आ जाएगा। राउंड ब्रैकेट के अंदर जो फंक्शन लिखा है उसका, उसमें भी क्या दिख रहा है हमें you square यानी कि टी स्क्वायर, ये प्रॉपर्टी मुझे अप्लाई करनी होगी मल्टीप्लिकेशन बाय डी की, और ये फंक्शन क्या हो जाएगा, basic function sine h u cos h u, ये बेसिक फंक्शन हो जाएगा। लेकिन राउंड ब्रैकेट के अंदर जो भी फंक्शन आया है उसका लाप्लास निकालने के लिए हमें उस फंक्शन को टी के नाम से कंसिडर करना होगा। ठीक है, इतना समझ में आ रहा है। तो सबसे पहले मैं लाप्लास किसका निकाल लेता हूँ, sine h u dot cos h u लिखा है ना, उसका लाप्लास निकाल लेंगे, लेकिन उसको लिखेंगे in terms of t, that is since Laplace for क्या निकाल लेना है मुझे, sine h t dot cos h t इसका निकाल लेना है। ठीक है, देखो अभी ये दोनों फंक्शन इनका स्टैंडर्ड फॉर्मूला है लाप्लास का, लेकिन दोनों फंक्शन एक दूसरे को कैसे आया, इनटू में आया ना, तो उसका कोई फॉर्मूला नहीं होता। लेकिन हमारे पास एक फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला क्या होता है, अगर मेरे पास साइन 2 थीटा है, क्या कहा, अगर मेरे पास साइन 2 थीटा है, ये मैंने लिखा सर्कुलर फंक्शन में, साइन 2 थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, 2 sine theta dot cos theta, ये फॉर्मूला होता है ना। सेम फॉर्मूला हाइपरबोलिक केस में भी काम में आता था, यानी कि देखो ये साइन एच, एच यानी कि hyperbolic, sine h 2 theta अगर लिखता हूँ तो उसका फॉर्मूला कैसा हो जाएगा, 2 sine h theta dot cos h theta हो जाएगा। ऊपर वाला फॉर्मूला सर्कुलर फंक्शन के अंदर आता है, हाइपरबोलिक फंक्शन के अंदर सेम फॉर्मूला कैसा हो जाता है, sine h 2 theta 2 sine h theta dot cos h theta। तो हमारे पास फंक्शन में क्या पूछा है, लाप्लास किसका निकालना है, cos h t dot Sine h t dot cos h t का लाप्लास निकालना है ना, यहाँ पर 2 नहीं है तो इसका मतलब मैं क्या कर दूँगा, ये जो 2 है राइट साइड में आया हुआ वो कहाँ पे अप्लाई कर दूंगा, sine h 2 theta by 2। इसका मतलब sine h theta dot cos h theta ही हो जाएगा ना। तो बाय यूजिंग this formula मुझे sine h t dot cos h t का रिप्लेसमेंट क्या लिखना होगा, देखो ये लाप्लास तो लिखा है, ब्रैकेट पे क्या लिखेंगे हम लोग, sine h 2 t upon 2 लिखा, ठीक है। और यहाँ पर ये अपॉन का हाफ कांस्टेंट है तो बाहर आएगा तो क्या हो जाएगा, वो बाहर में हाफ लिखना पड़ेगा। लाप्लास ऑफ किसका रह जाएगा किस फंक्शन के लिए, साइन h 2t, ठीक है। अभी इसका तो डायरेक्ट फॉर्मूला है जिसको हम लोग लाप्लास अप्लाई कर सकते हैं, साइन है ये sine h 2t, sine h 2t का Laplace Transform क्या हो जाएगा, एस ये ए अपॉन, देखो ये 1/2 लिखा, यहाँ पर ए की वैल्यू 2 है, 2 upon s square minus 2 square, 2 square कितना हो जाएगा 4, तो ये हो जाएगा साइन h2t का Laplace Transform यानी कि phi of S. यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में ये 2 और 2 कैंसिल हो जाता है तो राइट साइड में कितना बचेगा, 1 अपॉन एस स्क्वायर माइनस 4, ठीक है, इतना क्लियर है। और इसके पीछे जिस फंक्शन का वो लाप्लास था वो फंक्शन लिखूंगा, that is sine h t dot cos h t, इतना लिखा, ठीक है। अभी इस फंक्शन को हम लोग मल्टीप्लिकेशन बाय टी की प्रॉपर्टी अप्लाई करनी होगी, क्योंकि यहाँ पर sine h u dot cos h u किसको किससे इंटू किया गया है, you square से, यानी कि टी स्क्वायर। ये मल्टीप्लिकेशन बाय प्रॉपर्टी मुझे यूज़ करनी होगी। इसके बाद लिख लेता हूँ by multiplication of t property, by multiplication of या फिर बाय टी प्रॉपर्टी, ठीक है। प्रॉपर्टी ये ऊपर का एफ ऑफ एस है, एफ ऑफ टी है, ऊपर का एफ ऑफ टी है और उसका राइट साइड में आया हुआ फाई ऑफ एस है। इसको अगर हम लोग मल्टीप्लिकेशन बाय टी की प्रॉपर्टी अप्लाई कर देते हैं तो राइट साइड में जो भी फाई ऑफ एस आया उसका डेरिवेटिव करना होगा जितनी बार जितनी बार टी इन मल्टीपल हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो लाप्लास ऑफ क्या लिखा, टी स्क्वायर लिखा, क्योंकि टी दो बार आया ना इंटू में, और यहाँ पे क्या रहेगा sine h t dot cos h t round bracket close is equal to -1 का स्क्वायर और 2 टाइम्स डेरिवेटिव, क्योंकि यहाँ पर टी स्क्वायर आया है, d square upon d a square for which function ऊपर वाला phi of s that is 1 upon s square minus 4 और ये राउंड ब्रैकेट क्लोज। -1 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, +1 हो जाएगा, ठीक है। तो ये -1 का स्क्वायर +1, उसको लिखने की जरूरत नहीं। दो बार डेरिवेटिव, दो बार में से एक बार डेरिवेटिव कर रहा हो तो ये एक बार डेरिवेटिव बचेगा ना, तो ये एक बार डेरिवेटिव ये बचा हुआ ब्रैकेट पे एक बार डेरिवेटिव किया हुआ वैल्यू लिखेंगे। 1 अपॉन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, -1 अपॉन एक्स स्क्वायर, तो ये नीचे वाला टर्म एक्स की जगह पे आया है तो उसका डेरिवेटिव कैसा हो जाएगा, -1 upon s square minus 4 का होल स्क्वायर, ठीक है। और जो एक्स की जगह पे आता है उसका फिर से डेरिवेटिव एस स्क्वायर का डेरिवेटिव that is 2s लिखा, ऊपर ब्रैकेट पे लिखा और ये राउंड ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। इस स्टेप से कॉमन किसको बाहर ले सकता हूँ मैं, -2 को बाहर ले सकता हूँ, तो -2 बाहर आ जाएगा। और डी बाई डी एस किसका करना है फिर नेक्स्ट स्टेप में, S upon S upon s square minus 4 bracket में लिखकर उसका स्क्वायर, इसका डेरिवेटिव करना है। इतना समझ में आ रहा है? तो नेक्स्ट स्टेप में फिर से डेरिवेटिव कर देता हूँ। बाहर क्या रहेगा, बाहर ये -2 रहेगा, ठीक है, बाहर ये -2 रहेगा। उसके बाद अंदर जो भी फंक्शन है उसको क्या अप्लाई किया जाएगा, u upon we का रूल, u upon we का डेरिवेटिव का रूल, that is पहले we square लिखेंगे, s square minus 4 का होल स्क्वायर लिखा, उसके बाद s का डेरिवेटिव लिखा 1 माइनस माइनस के बाद ब्रैकेट लिखा। हमेशा इतना याद रखो, माइनस के बाद ब्रैकेट दिया करो, एक से ज़्यादा टर्म हो गए तो माइनस ब्रैकेट लिखा। उसके बाद ऊपर वाला टर्म that is s, नीचे वाले टर्म का डेरिवेटिव that is क्या हो जाएगा 2 times of s square minus 4, और एस स्क्वायर का फिर से डेरिवेटिव करता हूँ तो कितना हो जाएगा 2s, और ये छोटा वाला स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज कर दिया। अपॉन में v square that is s square minus 4 already square था, वापस उसका स्क्वायर करता हूँ तो नीचे कितना लिखना होगा, एस स्क्वायर माइनस 4 का पावर 4 लिखना होगा, और ये बड़ा वाला स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। ऊपर को अगर मैं ऑब्जर्व कर देता हूँ तो क्या पता चल जाता है, एस स्क्वायर माइनस 4 ये दो बार आया है, यहाँ पर एस स्क्वायर माइनस 4 एक बार आया है, तो ये एस स्क्वायर माइनस 4 को कॉमन बाहर ले लेता हूँ, बाहर का -2 एज it is, ऊपर से एस स्क्वायर माइनस 4 को ये कॉमन बाहर ले लिया, ब्रैकेट डाला, ये दो बार था तो एक बार यहाँ पर बचेगा ना एस स्क्वायर माइनस 4, तो वो लिखा, ये माइनस बीच का 2s into 2s कितना हो जाएगा 4s square, और ये एस स्क्वायर माइनस 4 तो बाहर आया हुआ है, यानी कि यहाँ पे क्या लिखना होगा -4s square, ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज, अपॉन में क्या लिखेंगे एस स्क्वायर माइनस 4 का होल स्क्वायर, होल स्क्वायर नहीं होल का पावर 4, एस स्क्वायर माइनस 4 का रेज टू पावर 4, ये बड़ा वाला स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। अभी देखो एस स्क्वायर माइनस 4 एक बार है ऊपर, एस स्क्वायर माइनस 4 नीचे चार बार है, तो एक बार कैंसिल हो जाएगा ना, तो अपॉन में 3 टाइम्स बचेगा वो। ये -2 एज it is लिखा, यहाँ पर ऊपर पे s square minus 4 s square कितना रहेगा -3s square हो जाएगा वहाँ पर, और ये आगे का -4 अपॉन में s square minus 4 to the power कितना हो जाएगा क्यूब हो जाएगा। इतना क्लियर हुआ। न्यूमरेटर से मैं माइनस साइन बाहर ले सकता हूँ, अगर मैं न्यूमरेटर से माइनस साइन बाहर लेता हूँ तो क्या रहेगा, बाहर का 2 हो जाएगा, अंदर क्या हो जाएगा 3s square plus 4 रहेगा, और अपॉन वाला part will be as it is, that is s square minus 4 का होल क्यूब। इतना समझ में आया। और इसके पीछे ये लैप्लास किसके लिए आया था, Laplace for t square dot sine h t dot cos h t, ठीक है, इसके लिए ये लैप्लास आया था ना, is equal to, ये है मेरा f of t left side में है और उसका 5s right side में आया हुआ है। अभी हम लोग इसको क्या अप्लाई करेंगे, by using Laplace transform of integrals, by using Laplace transform, Laplace Transform of integrals, ठीक है, by using Laplace transform integrals जब अप्लाई हो जाएगा तो उसमें क्या करना होता है, ऊपर वाला जो एफ ऑफ टी होता है उसको in terms of f of u लिखना होता है डायरेक्टली। तो हम लोग कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर टी स्क्वायर तो उसको मैं you square लिखा, साइन एच टी था उसको क्या कर दिया साइन एच यू लिख दिया, कॉस एच टी था तो उसको क्या लिखा कॉस एच यू लिखा, लास्ट में डायरेक्टली डी you apply कर दिया। लास्ट में डी you apply कर दिया तो शुरुआत में क्या कर दिया 0 to T apply कर दिया, और ये सब कुछ स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखा और उसको राइट ब्रैकेट के बाहर क्या लिखा Laplace Transform लिखा, ठीक है। तो ये इतने सारे चेंजेस लेफ्ट साइड में करने पर राइट साइड में चेंजेस क्या हो जाता है, 1 अपॉन एस लिखो सिंपली, और राइट साइड में जो भी फंक्शन है 5 एस ऊपर वाला वो लिखना होगा, that is 2 bracket में 3s square plus 4 upon में क्या आ जाएगा एस स्क्वायर माइनस 4 का होल क्यूब, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। तो ये लेफ्ट साइड में स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो भी आया हुआ है वो क्या है हमारा एफ ऑफ टी है, और उसका राइट साइड में 5 एस है। तो अभी हम लोग यूज़ करेंगे Laplace Transform की डेफिनेशन। देखो सिंस लिखा Laplace of f of t किया, लाप्लास ऑफ एफ टी क्या होता है definition wise, integral 0 to infinity e to the power minus s t होता है, बाद में एफ ऑफ टी होता है, और यहाँ पे डी टी होता है, is equal to क्या होता है 5 एस, ठीक है। तो ये स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे ये जो इस स्टेप में स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो भी आया है ना उसको हम लोग कंसिडर करेंगे एफ ऑफ टी। तो ये Laplace of f of t in terms of 5 s available है, तो ये एफ ऑफ टी की वैल्यू मैं कहाँ पे पुट करूँगा Laplace Transform की डेफिनेशन में, ठीक है, यानी कि नीचे वाले पार्ट में, नीचे वाले स्टेप में। तो उसके कारण क्या लिखना होगा हमें, ये लेफ्ट वाला पार्ट तो एज it is रहेगा लैपलास और main question as it is, ठीक है। तो देखो कैसे चेंजेस हो जाएंगे वहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में, पीछे तो लैपलास ही रहेगा, Laplace f of t change नहीं हुआ तो यानी कि क्या लिखना है मुझे 0 to t u square sine h u dot cos h u, और यहाँ पे आगे लिखा डी यू, ठीक है, is equal to integral 0 to infinity e to the power minus s t आएगा ना, क्योंकि हम लोग डेफिनेशन में पुट कर रहे हैं एफ ऑफ टी। देखो एफ ऑफ टी की जगह पे ये क्वेश्चन लिखा जा रहा है, तो integral 0 to infinity e to the power minus s t आएगा, माइनस एस टी आएगा। उसके बाद यही फंक्शन लिखना है मुझे in place of f of t, ठीक है। तो वो राउंड ब्रैकेट में लिख देता हूँ उसको मैं राउंड ब्रैकेट में लिख देता हूँ। राउंड ब्रैकेट में क्या लिखना होगा, integral 0 to t u square sine h u cos h u d u round bracket complete, और लास्ट में क्या आएगा डी टी, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। Is equal to 5 s, यानी कि ये यही लिखना है ना मुझे, that is what 1 upon s bracket में ऊपर 2 times of 3s square plus 4 और अपॉन में क्या लिखेंगे एस स्क्वायर माइनस 4 का होल क्यूब।
इसको इक्वेशन नंबर 1 पुट कर दिया, उसको इक्वेशन नंबर क्या पुट किया, 1 पुट कर दिया। अभी देखो इक्वेशन 1 का मिडल वाला पार्ट मुझे एग्जैक्टली क्वेश्चन के साथ मैच करने के लिए s की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, 1 होनी चाहिए ना, तो ये हमारा एग्जैक्टली क्वेश्चन हो जाएगा जो कि इवेल्युएट में पूछा था। तो डायरेक्टली इसके कारण हम लोग ऐसा लिख सकते हैं, put s is equal to 1 in equation 1, put s is equal to 1 in equation 1। तो देयरफॉर डायरेक्टली यहाँ पर तो s है नहीं, तो ये पार्ट लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो s सिर्फ यहाँ पर है और उसके राइट साइड वाले पार्ट में, तो वहीं पर हम लोग s की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे। तो लेफ्ट वाला पार्ट हमारा, ये मिडल वाला पार्ट क्या हो जाएगा, एग्जैक्टली क्वेश्चन का पार्ट हो जाएगा। देयरफॉर इंटीग्रल 0 टू इन्फिनिटी लिखा, e to the power minus t लिखेंगे, राउंड ब्रैकेट में क्या लिखना है, वही मेन क्वेश्चन जैसा आया वैसा, that is 0 to t integral 0 to t u square sine h u dot cos h u d u bracket close d t is equal to, यहाँ पर s की वैल्यू 1 है तो 1 बाय 1 1 1 ही होगा, लिखने की जरूरत नहीं। ऊपर क्या रहेगा, 2 रहेगा, 3 एस स्क्वायर, एस की वैल्यू 1 है, 1 स्क्वायर 1 होता है, 3 प्लस 4 कितना हो जाएगा 17, 3 प्लस 4 7 हो जाएगा, 17 इज 7 हो जाएगा। ऊपर लिखा 7 लिखा, अपॉन में एस की वैल्यू 1 है, 1 माइनस 4 कितना हो जाएगा -3, -3 का क्यूब -27, तो फाइनल आंसर कितना हो जाता है -14 अपॉन 27। ठीक है, ये है फिर हमारा final answer evaluation of this integral का। समझ में आया? तो इसके बाद सेम कंसेप्ट के ऊपर एक आखिरी क्वेश्चन ले रहे हैं, ये हमारा आखिरी क्वेश्चन है। इसके बाद हमारा Laplace transform 1 completely finish हो जाएगा। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसे दिया है, इवेल्युएट क्वेश्चन इस तरीके से 0 to infinity integral 0 to infinity, उसके बाद e to the power minus 2t दिया है और राउंड ब्रैकेट में फंक्शन दिया है integral 0 to t e to the power minus u sine u upon u ये d u round bracket close और ये dt। ठीक है, ये फंक्शन दिया है अभी, ये लास्ट फंक्शन है। यहाँ पर मैंने लिखा सॉल्यूशन। देखो जब भी बताया था, जब भी हमें evaluation of the integral type के सम आ गए तो हमें उसको क्या करना है, लैपलास ट्रांसफॉर्म की डेफिनेशन के साथ कंपेयर करना है। तो ये integral 0 to infinity part होता है और ये dt वाला पार्ट डेफिनेशन में होता है, e to the power minus s t होता है। तो लेकिन यहाँ पर वो कंपेयर करने पर एस की वैल्यू कितनी पता चल रही है मुझे, 2 पता चल रही है, और ये राउंड ब्रैकेट क्या आया तो टर्म क्या हो जाएगा फिर हमारा एफ ऑफ टी हो जाएगा। तो राउंड ब्रैकेट के अंदर जो भी फंक्शन आया सबसे पहले उसका हमें क्या निकालना होगा, लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना होगा। राउंड ब्रैकेट के अंदर आए हुए फंक्शन को अगर हम लोग ऑब्जर्व करते तो वहाँ पर लाप्लास ट्रांसफॉर्म इंटीग्रल की प्रॉपर्टी यूज़ हुई है, और जो भी फंक्शन you के टर्म में लिखा है सबसे पहले उसका टी में, उसको टी में कंसिडर करते हुए उसका लाप्लास निकालना होगा। ठीक है, तो ऊपर तो फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम की प्रॉपर्टी अप्लाई हो गया ऐसा दिख रहा है, और जो भी ऊपर न्यूमरेटर में जो भी फंक्शन आया है उसको फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम की प्रॉपर्टी अप्लाई होने पर उसको कौन सी प्रॉपर्टी अप्लाई करनी है, हमें डिवीजन बाय टी की प्रॉपर्टी अप्लाई करना है। यानी कि यहाँ पर बेसिक फंक्शन कौन सा हो जाएगा, sine u that is sine t, ये फंक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो साइन टी से शुरुआत करनी होगी। Since लैपलास ऑफ क्या लिखा, साइन टी लिखा। तो लैपलास ऑफ साइन टी कितना हो जाएगा, स्टैंडर्ड फॉर्मूला है 1 upon s square plus 1 square, ठीक है। तो यहाँ इसके ऊपर अभी शिफ्टिंग थ्योरम अप्लाई किया जाएगा, e to the power minus u है तो e to the power minus t apply करना होगा। तो उसके बाद लिखेंगे by using first shifting theorem, first shifting theorem, ठीक है, by using first shifting theorem ये लिखा। तो ये लैपलास ऑफ साइन टी लिखा था ना, तो उसके बाजू में क्या अप्लाई करेंगे, लैपलास ऑफ जो फंक्शन में दिया है वो e to the power minus t sine t लिखा। देखो साइन टी का लैपलास यानी कि 5s ये है, तो उसके ऊपर e to the power minus t ये शिफ्टिंग यूज हुआ है ना, तो इसके कारण राइट साइड में जहाँ पर भी s है वहाँ पर ये -1 है, तो इधर क्या करना होगा, s plus 1 का होल स्क्वायर करना होगा, और ये राइट साइड का 1 स्क्वायर एज it is लिखा। इतना क्लियर हो गया। अभी ये जो भी फंक्शन आया है in terms of t first shifting theorem का, उसको मुझे डिवीजन बाय टी की प्रॉपर्टी अप्लाई करनी है। तो अगेन या फिर नेक्स्ट स्टेप में by using division by t property, by using division by t property, division by t property, by division by t property अगर हम लोग यूज़ करते हैं तो राइट साइड में जो भी 5s आता है उसका क्या किया जाता है, इंटीग्रल किया जाता है over the limit s to infinity, ठीक है। तो देयरफॉर लेफ्ट साइड में क्या रहेगा, Laplace of e to the power minus t sine t, उसको हम लोग टी से डिवाइड करें तो अपॉन में टी लिखना होगा, is equal to upon में टी अप्लाई किया तो राइट साइड में जो भी 5s है उसका इंटीग्रल होगा over limit s to infinity, और यहाँ पे 5s वो क्या लिखा जाएगा, s plus 1 का होल स्क्वायर प्लस 1 स्क्वायर, और यहाँ पे आएगा ds, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। और फिर राइट साइड में जो भी इंटीग्रल आया है वो स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, वो स्टैंडर्ड फॉर्मूला किसके साथ मैच कर रहा है, देखो इस फॉर्मूले के साथ मैच करेगा। Integral 1 upon x square plus a square d x अगर होता है तो उसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, tan inverse x by a हो जाता है, और बाहर 1 बाय ए लिखना होता है, ठीक है, is equal to ये प्लस सी, ये फॉर्मूला हो जाएगा integral 1 upon x square plus a square d x का फॉर्मूला क्या होता है, 1 by a tan inverse of x by a plus c। यहाँ पर x की जगह पर टर्म कौन सा आया है, s plus 1 आया है, और a की जगह पे कौन सा टर्म आया है, 1 आया है, तो 1 अपॉन 1 लिखने की जरूरत नहीं, 1 ही हो जाएगा। tan inverse x यानी कि s plus 1 upon 1, तो अपॉन वाला 1 तो आएगा नहीं, तो बाय this formula इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, tan inverse of only s plus 1 रहेगा। इतना क्लियर है। और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज कर दिया, उसको आए हुए limits that is s to infinity, या अपर लिमिट और लोअर लिमिट पुट करने के बाद क्या करना होगा, उसकी लिमिट्स पहले पुट करनी होगी। तो tan inverse s plus 1 यानी कि इन्फिनिटी प्लस 1 इन्फिनिटी रहेगा, तो नेक्स्ट स्टेप में क्या आ जाएगा, tan inverse of infinity minus tan inverse of क्या लिखना होगा, s की जगह पे ए सी आएगा ना लोअर लिमिट, तो s plus 1 हो जाएगा, ठीक है। tan inverse infinity की वैल्यू कितनी होती है, पाई बाय 2, तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग पाई बाय 2 माइनस आगे का function that is tan inverse of s plus 1। अभी देखो 90 minus tan inverse of s plus 1 क्या हो जाएगा, cot inverse कॉट इनवर्स क्या होगा उसका आंसर s plus 1 ही रहेगा, और लेफ्ट साइड में function main function that is Laplace for what, e to the power minus t sine t और ये अपॉन का टी, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। अभी राउंड ब्रैकेट, ये स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आया हुआ फंक्शन को आप लोग करो कंसिडर एफ ऑफ टी, और उसके राइट साइड का क्या आया हुआ है, फाई ऑफ एस आया हुआ है। तो अभी इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको Laplace transform of integral apply करना होगा, ठीक है। बाय यूजिंग लिखा Laplace transform ऑफ इंटीग्रल कर दिया, Laplace transform of integral, ठीक है। By using Laplace transform of integrals के हिसाब से क्या करना होगा, ये जो भी एफ ऑफ टी में आया हुआ फंक्शन है ना उसको हम लोग डायरेक्टली किस में लिखेंगे, इन टर्म्स ऑफ you लिखेंगे, ठीक है। अगर इन टर्म्स ऑफ you में लिखते तो क्या हो जाएगा, वो Laplace of e to the power minus u के टर्म में दिखाई देगा ना। तो देखो सबसे पहले मैं जो उसको यू के टर्म में लिख लेता हूँ, e to the power minus t है तो यू के टर्म में लिख रहा हूँ तो u to the power minus u हो जाएगा, ये साइन टी था तो ये साइन you हो जाएगा, अपॉन का टी था तो वो भी यू हो जाएगा। ये सब कुछ यू में लिखने के बाद लास्ट में लिखेंगे डी यू। तो शुरुआत में इंटीग्रल 0 टू टी पुट करना होगा और ये जो भी लिखा उसको स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर एंक्लोज कर कर बाहर क्या करना है, लाप्लास लिखना है। इतने सारे चेंजेस करने पर राइट साइड में चेंजेस क्या हो जाएगा, 1 अपॉन एस, और ऊपर का जो एफ ऑफ टी फंक्शन था ना वही फंक्शन लिखना है, that is cot inverse s plus 1, cot inverse s plus 1 इतना लिखा, ठीक है। अभी ये जो भी राउंड ब्रैकेट स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, सॉरी राउंड ब्रैकेट के नहीं, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो भी फंक्शन आया है उसको कंसिडर करो एफ ऑफ टी, और जिसका फाई ऑफ एस राइट side में आया हुआ है, राइट। तभी हम लोग यूज़ करके लाप्लास ट्रांसफॉर्म की definition, since Laplace of f of t क्या होता है, Laplace of f of t integral 0 to infinity होता है, e to the power minus s t होता है, यहाँ पर एफ ऑफ टी, उसके बाद आता है d t is equal to क्या होता है, फाई ऑफ एस, राइट। तो लाप्लास ट्रांसफॉर्म की डेफिनेशन में उसके ऊपर वाले स्टेप में स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो भी फंक्शन आया है उसको कंसिडर करो एफ ऑफ टी। तो देयरफॉर नेक्स्ट स्टेप कैसे हो जाएगी, Laplace of integral 0 to t लिखा e to the power minus u sine u upon u और ये लिखा d u, right, square bracket के अंदर एंक्लोज कर दिया। फिर डेफिनेशन में भी एफ ऑफ टी की जगह पे यही फंक्शन मुझे प्लेस करना होगा, that is वो कैसे हो जाएगा फिर integral 0 to infinity e to the power minus s t रहेगा, एफ ऑफ टी की जगह पे हम लोग ये फंक्शन पुट कर रहे हैं, that is उसको भी राउंड ब्रैकेट के अंदर पुट करूंगा, integral 0 to t e to the power minus u sine u और ये अपॉन का यू लिखा यहाँ पर डी you bracket close और ये लास्ट का d t is equal to इस एफ ऑफ टी का जो भी फाइव एस आया वो लिखना है ना हमें, is equal to में क्या लिखना होगा फिर 1 अपॉन एस कॉट इनवर्स हो जाएगा एस हो जाएगा, एस प्लस 1 हो जाएगा, cot inverse s plus 1 bracket close, इसको दिया नंबर 1। अभी देखो जो इक्वेशन नंबर 1 में दिया है उसका मिडल वाला पार्ट एग्जैक्टली हमारे क्वेश्चन के साथ मैच होने के लिए एस की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, 2 होनी चाहिए ना। तो यहाँ पर मैं एस की वैल्यू कितनी पुट करूँगा, 2 in equation 1, put s is equal to 2 in equation 1। ठीक है, देखो यहाँ पर ये जो ऊपर लिखा था ना, यहाँ पर मेरा +1 लिखना रह गया था, तो 1 upon s cot inverse s plus 1 रहेगा। ठीक है, वो उसने करेक्शन कर दिया। लास्ट वाले स्टेप में put s is equal to in equation 1 करने पर हमारा ये इक्वेशन 1 का मिडल वाला पार्ट एग्जैक्टली क्वेश्चन के साथ मैच करने लगेगा। If we put s is equal to 2, so therefore integral 0 to infinity e to the power minus 2t round bracket के अंदर integral 0 to t e to the power minus u sine u upon u, और ये लास्ट में डी यू लिखा, ब्रैकेट क्लोज, ये डी टी लिखा, is equal to S की जगह पे कितना पुट करना है हमें 2 पुट करना, तो ये 1/2 हो जाएगा। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, cot inverse of 2 plus 1 that is 3। ठीक है, ये है फिर हमारा फाइनल आंसर। इसको कैलसी पे कैलकुलेट करने की कोई ज़रूरत नहीं, यहाँ तक भी आंसर रखा तो भी हमारा काम हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन के साथ हमारा ये 20th lecture हो गया टोटल। तो ये इस हमारे टोटल 20th lecture में Laplace Transform ये अच्छी तरीके से एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू और concept point of view complete हो गया। अगर फिर भी आपको किसी कंसेप्ट में प्रॉब्लम में डाउट आता है तो मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में इन्फॉर्म कर देना। अगर वीडियोस अच्छे लगते हैं तो वीडियोस को लाइक कर दो और इसको अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दो। चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग चालू करेंगे इनवर्स Laplace Transform, जिसको Laplace Transform 2 भी कहा जाता है। ठीक है, चलो बाय और टेक केयर।